नमस्कार दोस्तों, राजस्थान वीडियो ग्राम विकास अधिकारी भर्ती के लिए हम देख रहे थे रीजनिंग विषय। आज रहेगी हमारी क्लास नंबर पांच दोस्तों, जिसके अंदर हम देखेंगे रिश्ता संबंधी यानी Blood Relation से रिलेटेड सात प्रकार के प्रश्न। ये सात प्रकार के प्रश्न अगर आपने सोल्व करना सीख लिया तो ये मानकर चलो कि Blood Relation का क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। और जो भी साथी देख रहे हैं उनको एक बात और बता दूं, एक क्वेश्चन इस टॉपिक से आपको एग्जाम में जरूर मिलने वाला है दोस्तों। इसी के साथ इसी के साथ जो साथी वीडियो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो करंट अफेयर्स के हर एक टॉपिक के अनुसार क्वेश्चन आंसर लेकर आ रहे हैं, तो उनकी क्लासें जरूर अटेंड कर लें दोस्तों। चलते हैं इस क्लास की ओर। एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो नए साथी है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मित्रों, रिश्ता संबंधी जो क्वेश्चन है उनको सोल्व कैसे करें, सबसे बड़ा क्वेश्चन यही बनकर आता है कि रिश्ता संबंधी जो क्वेश्चन होते हैं उनको सर हम सोल्व कैसे करें। पहली बात दोस्तों, जो भी रिश्ता को लेकर क्वेश्चन बने, अगर आप चार्ट नहीं बनाना चाहते तो खुद पर लागू करें, खुद पर लागू करें और फिर उनको सोल्व करने का प्रयास करें। ये बातें हैं, ध्यान रखना मित्रों, इनसे आसानी से आप अपना क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं। और वैसे दूसरा तरीका यह है कि आप चार्ट बनाएं, चार्ट बना के, जिस प्रकार मैं आपको यहां पे चार्ट बनाकर सिखाऊंगा कि चार्ट बनाकर आप कैसे क्वेश्चन आंसर को सोल्व कर सकते हैं, तो चार्ट बनाकर आप करें। और अगर आप खुद पर लागू करते हैं तो अपने पारिवारिक जो रिश्ते हैं उनके अनुसार उस क्वेश्चन आंसर को करते जाइए, आपका उत्तर कभी गलत नहीं निकलेगा दोस्तों। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। मैं चार्ट बनाकर आपको आसान तरीका बताने का यहां पे प्रयास करूंगा मित्रों, क्योंकि अगर मैं लाइव रहता या आपके सामने रहता तो मैं आपको अपने खुद पे लागू करके क्वेश्चन आंसर है उसको निकालना सिखा सकता था, लेकिन हमारे सामने जो ऑप्शन है उसके अंदर हम चार्ट ही बनाकर क्वेश्चन आंसर को सोल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन को पढ़ते जाइए और उसके अनुसार ही चार्ट बनाना है। सबसे पहले क्या कहा गया है, ए बी की मां है, ए है जो क्या है मित्रों, ए है जो आपके बी की मां है। अब यहां पे आपको ध्यान रखना है, पुरुष है तो उसके लिए आपको प्लस यूज करना है और महिला है तो उसके लिए आपको माइनस यूज करना है दोस्तों। तो देखिए यहां पे ए है जो बी की मां है, बी की मां है मतलब ये तो क्या है आपकी महिला है, माइनस है। अभी बी का हमें पता नहीं चला है। पहला क्वेश्चन थोड़ा सा डीपली समझा रहा हूं, आसानी से समझना मित्रों। आगे मैं तुरंत आपको बता दूंगा, ये नहीं है कि सर आप तो बहुत समय ले रहे हैं, हम कैसे इनको करेंगे, तो थोड़ा समझाने के अंदर आपको समय लग रहा है मित्रों। तो देखिए ए बी की मां है, तो ए तो हमें पता चल गया मां है, इसका मतलब क्या है, ये महिला है, लेकिन बी का नहीं चला है। आगे चलिए क्या कहा गया है, सी ए का बेटा है, ये सी है आपका जो किसका, ए का बेटा है, मतलब बेटा है, ये क्या है, पुरुष है दोस्तों। आगे देखिए डी ई का भाई है, डी है जो आपके किसका भाई है, ई का भाई है, डी ई का भाई है।
अब ई डी का तो हमें पता चल गया भाई है ये, लेकिन ई का पता नहीं चल रहा है ये महिला है या पुरुष है। आगे देखिए, ई बी की बेटी है, जो ई है ये किसकी, ई है जो आपके बी की बेटी है, ई ई है जो बी की बेटी है, मतलब ये क्या है, महिला है दोस्तों। आगे देखिए, बी एफ का भाई है, ये एफ नहीं है रिश्ता है, एफ का भाई कौन है आपका, बी है, बी क्या आ गया, प्लस आ गया। अब इसको सोल्व कैसे करें, अब देखिए हमें सबसे पहले क्या कहा गया था कि एक की मां बी की, ए बी की मां है, ए बी की मां, तो जिस प्रकार बड़ा रिलेशन हो उस ओर तीर करते जाइए, समझे मित्रों, जो बड़ा रिलेशन हो उसकी ओर तीर करते जाइए। जिस प्रकार हमने यहाँ पे नीचे किया जबकि ये ऊपर हमें करना है। अब देखिए यहाँ पे ये हमारा ग्राफ बन गया। अब, अब आपको करना क्या है, यहां से देखिए बी एफ का भाई, तो डी की दादी कौन है, इसकी दादी कौन है, डी की दादी कौन है, यह आपको पूछा है। अब देखिए मित्रों हम क्या कर रहे थे, यहां पे देखिए आपके सामने क्या क्वेश्चन बन रहा है। ये देखिए ए है, ए का बेटा बी है, और इसकी यहां पे देखिए ये बेटी है ई, ई क्या है, बी की बेटी है, फिर इसका ये क्या है, बेटा, और ये क्या हो गई मित्रों यहां पे, यहां पे क्या हो गई, पोती, और ये डी क्या है, इसकी बहन है, डी इसका क्या है, भाई है, ई का भाई डी है, तो डी का और ई का ऐसे क्या रिश्ता है, डी और ई दोनों के क्या है, ये दादी है दोस्तों, क्या है, दादी है, मतलब डी की दादी कौन निकल कर आ रही है, ए निकल कर आ रही है। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। बहुत सारे साथियों को एक बार में शायद समझ में नहीं आया है, एक बार फिर मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूं, दोबारा देखना इसी क्वेश्चन को। देखिए मित्रों क्या कहा गया है, ए बी की मां है, ए है जो आपके बी की मां है, ए बी की मां है, सी ए का बेटा है, सी है जो आपके ये किसका, ए का बेटा है। आगे देखिए डी ई का भाई है, जो डी है आपके वो किसका, ई का भाई है, डी ई का भाई है, ये दोनों क्या है, भाई बहन। अभी पता नहीं चला भाई भाई है या भाई बहन, आगे निकलेगा। ई बी की बेटी है, ई है जो आपके बी की बेटी है, ई बी की बेटी है, मतलब ये क्या है आपका, बेटी है, मतलब ये महिला हो गई। अब देखिए आगे, बी एफ का भाई है, एक एफ और है जिसका भाई कौन है आपके, बी है दोस्तों।
भाई बी है तो ये क्या हो गया आपका? पुरुष हो गया। ये महिला, महिला का बेटा है बी और बी की बेटी है ई, समझे मित्रों? और ई और डी क्या है? भाई बहन है। अब पूछा डी की दादी कौन है, तो ई की दादी कौन आ रही है? ए, और डी की भी दादी कौन आ रही है? ए आ रही है। तो एक नंबर ऑप्शन, थोड़ा समय लगा लेकिन आसानी से हमने इसका उत्तर है जो निकाल लिया, समझे मित्रों? अब आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दो देखिए आपकी स्क्रीन पे है मित्रों, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आप आसानी से इसको कर सकते हैं, बस देखते जाइए कैसे आपको इसको करना है। देखिए आराम से जिस प्रकार मैं बोलता जाता हूं उसी प्रकार आपको चित्र बनाना है, ग्राफ बनाना है और आसानी से करना है। देखिए पहले क्या कहा गया है, ई बी की बहन है, जो आपकी ई है ये बी की बहन है, ई बी की बहन है, ई बी की बहन है, तो ये क्या है? नेगेटिव, यानी कि महिला है। आगे देखिए ए सी का पिता है, जो ए है आपका वो किसका? सी का पिता है, ए सी का पिता है। बी सी का पुत्र है, जो बी है आपके ये किसका है? सी का पुत्र है, बी सी का पुत्र है, मतलब ये पुरुष है। आगे देखिए तो ए का ई से क्या संबंध है? ए का ई से क्या संबंध है? ए का ई से क्या संबंध है? ए का पूछा है, ई के ए क्या, ए का अगर ऐसा पूछे ना, ए का ई से क्या संबंध है, मतलब ई के ए क्या लग रहा है? दादा लग रहा है, पोती लग रहा है, पिता लग रहा है, परदादा लग रहा है, क्या लग रहा है? ई के ए क्या लग रहा है? ई के ए क्या लग रहा है? ये इसका बेटा, ये इसका बेटा और ये इसकी बहन, तो इसके ये ई है, इसके या बी के ए क्या लगेगा? दादा, तो इसी प्रकार इसके क्या लगेगा? दादा। ऑप्शन एक आपका यहां पे सही रहेगा। बहुत आसान तरीका है, अगर ग्राफ बनाकर करते जाओगे तो क्वेश्चन कभी गलत आपका नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर तीन में चलिए मित्रों, देखिए तीन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। तीन नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया है? ए बी का पुत्र है, बी का पुत्र कौन है? ए है, ए बी का पुत्र है। आगे देखिए बी और सी बहिने, बी और सी ये आपस में क्या है? बहिने हैं, बहने हैं, बहने। अब आगे देखिए ई सी की माता है, जो ई है आपकी वो किसकी? सी की माता है, ई सी की माता है दोस्तों। आगे देखिए यदि डी ई का पुत्र है, जो डी है वो किसका है? ई का पुत्र है। ये ये डी किसका पुत्र है? ई का पुत्र। ये क्या है? पुत्र है दोस्तों। तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है वो आपको बताना है। अब देखिए यहां पे आसानी से आपको देखना है, शायद आपको ग्राफ समझ में नहीं आया है तो मैं दोबारा इसको समझा सकता हूं दूसरा ग्राफ बनाकर, क्योंकि हमने यहां पे बहन और माता को समान लाइन में ले लिया है जिससे आपको आसानी नहीं होगी। तो दोबारा बनाता हूं मैं इस ग्राफ को। देखिए मित्रों क्या कहा गया है, ए बी का पुत्र है, ए है जो आपके बी का पुत्र है, ए बी का ये पुत्र है, ए बी का पुत्र है। बी और सी बहनें, बी और सी ये क्या आपकी बहनें हैं, क्या है, बहनें हैं दोस्तों। आगे देखिए ई सी की माता है, जो ई है ना आपकी ई, ये क्या है, सी की माता है। आगे क्या कहा गया है, डी ई का पुत्र है, ये जो आपका डी है ये किसका पुत्र है, ई का पुत्र है, ये पुत्र है, ये प्लस हो गया। अब देखिए मित्रों, अब कौन सा कथन, पहला कथन देखिए, डी ए का मामा है, डी है जो ए का मामा। अब देखिए यहां पे ई का ये पुत्री है, बी पुत्री है और डी पुत्र है, यानी कि ये तीनों क्या है, बहन भाई है, ये तीनों बहन भाई है। और बी का पुत्र ए है। अब बी का पुत्र ए है तो ए के डी से क्या रिलेशन है, ए के डी क्या लगता है, मामा लगता है, तो डी ए का मामा। आपका पहला कथन यहां पे क्या हो गया, सही हो गया दोस्तों। बहुत आसान तरीका है, अगर आप इस प्रकार बनाइए ग्राफ आसानी से उत्तर निकलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आपका देखिए, एक क्वेश्चन आपको मैं सोल्व करने के दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवां इसी प्रकार का क्वेश्चन रहेगा, सेम डिट्टो क्वेश्चन है, वो आपको खुद को करके मेरे को कमेंट करके उसका आंसर बताना है दोस्तों। तो इसको समझे जिससे आसानी से वो हो जाए। अब देखिए अर्चना की ओर संकेत करते हुए विनोद ने कहा, यह आपकी है अर्चना, कौन है मित्रों, अर्चना है। यह है आपका विनोद, कौन है मित्रों, विनोद, यह है विनोद। अब अर्चना की ओर संकेत करते हुए विनोद ने कहा है, क्या कहा है, उसका पिता, यानी कि अर्चना का पिता, यह है पिता, तो ये क्या हो गई, ये क्या हो गई, पुत्री, ये क्या हो गई मित्रों, पुत्री हो गई, क्या हो गई, पुत्री हो गई। आगे देखिए, अब आगे देखिए, आगे क्या है, उसका पिता मेरी मां, उसका पिता विनोद की मां, ये विनोद की मां हो गई, क्या हो गई, मां। विनोद की मां की बहन, विनोद की मां की बहन, ये बहन, ये दोनों बहनें हो गई। विनोद की मां की बहन, यानी ये क्या लग गई विनोद के, मौसी लग गई। आगे देखिए, मां की बहन का पुत्र है, तो उसका पिता मेरी मां, उसका जो पिता है वो मेरी मां, मेरी मां की बहन, की बहन का पुत्र है, तो अर्चना का विनोद से क्या रिश्ता है? मतलब मेरी मां की बहन का पुत्र है, ये क्या हो गया, इसका पुत्र हो गया दोस्तों। अब देखिए यहां पे अब पूछा क्या है कि अर्चना और विनोद के क्या संबंध है, ध्यान से समझना। अब देखिए ये मां है आपकी, कलर चेंज कर लूं जिससे आसानी से समझ में आ जाए। यह है विनोद की मां, ये हो गई मौसी, ये हो गई मौसी, और ये मौसी का है पुत्र, तो ये क्या है आपके विनोद का मौसेरा भाई, ये क्या है मित्रों, मौसेरा भाई है, मौसेरा भाई है ये, ये मौसेरा भाई हो गया। अब ये मौसेरा भाई है, मौसेरा भाई की ये पुत्री है, ये क्या है, मौसेरा भाई की पुत्री, मौसेरा भाई है, ये दोनों क्या हो गया आपके। और एक बार कलर चेंज करता हूं मैं, देखिए मित्रों यहां पे आसानी से जिससे आपको समझ में आ जाए। यहां पर देखिए विनोद और ये, ये दोनों क्या हो गए आपके भाई हो गए। अब विनोद जो ये पुत्री है अर्चना, ये विनोद के भाई की पुत्री है, ये क्या है, भाई की पुत्री, तो क्या लगेगी ये, ये क्या लगेगी, भतीजी लगेगी। क्या लगेगी, भतीजी, क्योंकि रिश्ते आपको याद होने जरूरी है इस प्रकार। तो यहां पे देखिए भतीजी ऑप्शन ए में आ रहा है, ऑप्शन ए आपका यहां पे सही रहेगा। बस समझिए, ए, जो Blood Relation वाले क्वेश्चन होते हैं ना मित्रों, इनमें एक परसेंट भी आपका दिमाग साइड में नहीं होना चाहिए। अगर आपने 100 में से 101% दिमाग क्वेश्चन पर लगाया तो क्वेश्चन आपका कभी गलत नहीं होगा। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 5 हमारा, इसका आंसर कमेंट करेंगे आप सभी साथी, कमेंट करके आपको आंसर देना है इस क्वेश्चन का। देखते हैं किन किन साथियों का सही होता है। सेम जो हमने चौथा क्वेश्चन देखा उसी प्रकार का है। एक औरत का परिचय देते हुए पुरुष ने कहा, इनकी मां के पति की बहन मेरी मौसी, इतना ही है। तो औरत का व्यक्ति से रिश्ता आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको चाची, मां, चचेरी बहन और ममेरी बहन ऑप्शन मैंने दिए हैं। तो देखते हैं किन किन साथियों को जो Blood Relation है वो समझ में आया है और वो कर सकते हैं। देखते हैं, कमेंट से पता लग जाएगा आपकी तैयारी का दोस्तों। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मित्रों। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, 6 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। 6 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, पी क्यू का भाई है, पी है जो क्यू का क्या है, भाई है। देखिए बनाइए, ये आपका पी, ये आपका क्यू, पी क्यू का भाई है, पी क्यू का भाई है, बना लिया। आगे क्या कहा गया है, आर क्यू की मां है, आर है जो आपकी क्या है, क्यू की मां है।
आर है जो क्यू की मां है, ये मां हो गई। एस आर का पिता है, आर का पिता कौन है? एस है, ये आपका एस, ये क्या है? पिता है दोस्तों, ये पिता है। टी एस की मां है, टी है जो एस की मां है, एस की मां कौन आ रही है? टी आ रही है। थोड़ा सा मैं ऊपर ले रहा हूं जिसको, ये टी आपके क्या हो गई? एस की मां। तो बताइए पी का टी से, यानी पी का टी से आपको रिश्ता बताना है, पी का टी से क्या रिश्ता है? पी का टी से यानी टी के पी क्या लगता है, टी के पी क्या लगता है। अब देखिए ध्यान से, एक एक चीज को समझने का प्रयास कीजिए। देखिए ये है टी, टी है दोस्तों, टी का पुत्र है एस, टी का पुत्र है एस, समझे मित्रों। एस का, एस की पुत्री यहां पे कौन आ रही है? आर आ रही है, एस की पुत्री आर आ रही है। और आर का बेटा आ रहा है क्यू, आर का बेटा कौन आ रहा है? क्यू आ रहा है दोस्तों। तो यहां पे देखिए, अगर हम ये दोनों तो भाई आ गए, जो क्यू है वही पी है, हमें ये याद देना है। यहां पे देखिए, यहां पे थोड़ा सा कलर चेंज करूं जिससे समझ में आए। यहां पे देखिए, ये पुत्र, ये पोता, ये क्या हो गया आपका पड़पोता। अगर क्यू पड़पोता है तो पी भी क्या होगा? टी का पड़पोता होगा, इसलिए बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा यहां पे सही हो जाएगा दोस्तों। यह था छठवें टाइप का क्वेश्चन, हमने अच्छी तरह से यहां पे इसको समझने का प्रयास किया। पड़पोता भी बोल सकते हैं, पड़नाती भी, क्योंकि हमें यह पता नहीं है कि पी है जो आपका है क्या, तो ऑप्शनों को देख के करना है। यहां पे पड़पोता ही दिया हुआ है आपको, पड़नाती नहीं दिया हुआ है। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, बहुत अच्छा क्वेश्चन आएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, मजा आने वाला है नेक्स्ट क्वेश्चन में मित्रों। क्वेश्चन नंबर सात है आपका जो स्क्रीन पे है, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ें। निम्नांकित शर्तों को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। शर्त क्या दिए? ए प्लस बी का अर्थ होगा कि ए बी का बेटा है, ए माइनस बी का अर्थ होगा ए बी का पिता है, ए गुणा बी का अर्थ होगा ए बी का भाई है, ए भाग बी का अर्थ होगा ए बी की मां है, और ए बराबर बी का अर्थ होगा ए बी की बहन है। इन शर्तों को लागू करना है आपको। क्वेश्चन दिया है ये क्वेश्चन क्या बनाया आपका? पी गुणा आर भाग ओ। इनमें से चार ऑप्शन आपको नीचे दिए हैं, इनमें से आप कौन सा इसमें लागू कर सकते हैं वो आपको लागू करके बताना है। तो चलिए मित्रों देखते हैं, हमें दिया गया है यहां पे P गुणा आर भाग ओ, ये चीज दी गई है। तो पहले देखिए पी गुणा, गुणा के अर्थ में क्या होगा, ए बी का भाई है, यानी पी आर का भाई है। ये क्या है, भाई है दोस्तों, पी आर का भाई है। आगे देखिए भाग दिया है, भाग देखिए यहां पे दिया हुआ है ए बी की मां है, आर ओ की मां है। आर क्या है दोस्तों, आर आपके किसकी, आर है जो यहां पे ओ है, इसकी क्या है, मां है। तो ये मां हो गई आर, ये क्या हो गई, मां दोस्तों। अब आपको पूछा है, पहला ऑप्शन देखते हैं हम, पी क्यू का भाई है, पी क्यू यानी अगर ये हमें ओ दिया है इसको क्यू कर ले हम, यहां पे क्यू कर ले मित्रों। तो अगर क्या पी क्यू का भाई है, देखिए ये देखिए ये है क्यू की मां है आर, क्यू की मां है आर और आर का भाई है पी। क्या रिश्ता बन रहा है, क्या रिश्ता बन रहा है, देखिए ये है मां, ये है भाई, ये दोनों तो है भाई बहन, और ये है आर का पुत्र, क्या है, आर का पुत्र या पुत्री, समझे मित्रों, पुत्र भी हो सकता है पुत्री भी हो सकता है, तो भाई तो नहीं है। पी क्यू का पिता है, क्या पी क्यू का पिता है, नहीं है, दोनों भाई है, ये भाई बहन है, ये पी क्यू, पी भाई, आर इसकी बहन, तो इसका ये पिता नहीं हो सकता। पी क्यू का मामा है, क्या क्यू का मामा हो सकता है, ये इसकी बहन है, ये पी इसका भाई है, तो आर पी की बहन है, आर आर की पुत्री है क्यू, तो क्यू का पी क्या लगेगा, मामा लगेगा। क्यू का मामा कौन है, पी, तो पी क्यू का मामा है। ऑप्शन सी क्या हो गया आपका यहां पे, सही हो गया। तो मित्रों ये थे हमारे सात प्रकार के क्वेश्चन, और इस इन जैसे ही क्वेश्चन आपको, आप कितने ही क्वेश्चन सोल्व कर लेना, इन जैसे या इनसे हटकर क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा। बस ग्राफ बनाइए, ग्राफ से आसानी से आप अपने उत्तर निकाल सकते हैं। बाकी आप अगर खुद पर लागू कर कर क्वेश्चन सोल्व करना चाहते हैं तो आसानी से आप अपना उत्तर निकाल सकते हैं। कमेंट नहीं रुकने चाहिए, कमेंट आने चाहिए इस वीडियो पर कि आपको तरीका पसंद आया या नहीं आया। देखते हैं कितने साथी कमेंट करते हैं। छह टॉपिक और बचे हैं तो छह दिनों के अंदर हम रीजनिंग कंप्लीट करेंगे। एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। पांच नंबर क्वेश्चन का आंसर कमेंट जरूर करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।